Principles of Systematics module 215, Amphibians. Class amphibians के अंदर ऐसे ऑर्गेनिज्म शामिल हैं जो कि अपनी लाइफ का कुछ हिस्सा खुश्की पे और कुछ हिस्सा पानी के अंदर गुजारते हैं, जैसा कि फ्रॉग्स। अब अगर हम जो Amphibians हैं इनके जनरल करैक्टर्स की बात करें तो they are first cold blooded vertebrates, यानी जो Amphibians हैं ये कोल्ड ब्लडेड इनवर्टिब्रेट्स हैं, ये अपने बॉडी का जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन नहीं रखते। इस वजह से जो एम्फीबियन है इनकी कोशिश ये होती है कि ये रिस्ट्रिक्ट रहें किसी स्पेसिफिक एनवायरनमेंट के अंदर, क्योंकि अगर एनवायरनमेंट के अंदर बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन है तो इनके लिए मसाइल ज़्यादा होते हैं। तो इस वजह से इनकी जो रेंज है वो बहुत ज़्यादा वाइड नहीं होती, ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं। उसके अलावा they can found in fresh water and moist land, यानी पानी के अंदर भी ये अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं और खुश्की पे भी ये गुजार सकते हैं। बहुत सारी स्पीशीज ऐसी हैं जो अपना ज़्यादातर टाइम खुश्की पर गुजारते हैं, लेकिन फिर भी रिप्रोडक्शन के लिए इनको पानी की ज़रूरत पड़ती है। इसी तरीके से their body is divided into head and trunk region. The tail may be present और मे बी एब्सेंट। जो एम्फीबिया है, एम्फीबिया की जो डिफरेंट क्लासेस हैं उसके अंदर कुछ क्लासेस ऐसी हैं जिनके अंदर टेल मौजूद नहीं है, जैसे एन्यूरा फ्रॉग के अंदर अगर हम देखें तो इसके अंदर टेल मौजूद नहीं है अडल्ट फॉर्म के अंदर। इसी तरीके से कुछ स्पीशीज ऐसी हैं जिनके अंदर बाकायदा टेल मौजूद है, तो टेल इनके अंदर मौजूद हो भी सकती है या it may be absent. उसके बाद the skin is smooth और rough having glands which keep it moist. इसकी जो बॉडी है, इसकी जो स्किन है, यहाँ पे खास किस्म के ग्लैंड्स हैं जो कि म्यूकस की तरह का मटेरियल पैदा करते हैं, जिसकी वजह से इनकी जो बॉडी है वो मॉइस्ट रहती है। इसी वजह से इनकी बॉडी के जरिए भी जो स्किन है उसके जरिए भी रेस्पिरेशन का प्रोसेस हो सकता है। उसके अलावा they are usually without scales. Fishes के अंदर हमने बात की थी कि इनके अंदर स्केल्स मौजूद हैं, लेकिन Amphibians के अंदर स्केल्स मौजूद नहीं होते। उसके अलावा but if present they are hidden beneath the skin. उसके बाद इनके अंदर पेयर्ड फिन्स जैसे कि फिशेस के अंदर मौजूद थे वो इनके अंदर एब्सेंट हैं। ये टेट्रापोड्स हैं, इनके अंदर जो लिम्स हैं उनकी तादाद फोर है।
Unpaired fins may be present, two pairs of limbs are present for locomotion. लेकिन कुछ इनके अंदर ऐसे भी ऑर्गेनिजम्स हैं जिनके अंदर लिम्स नहीं है, उन्होंने अपने लिम्स को लूज कर दिया है। उसके अलावा जो Amphibians हैं, Amphibians हमने कहा कि ये खुश्की पे सर्वाइव कर सकते हैं, लेकिन इनको रिप्रोडक्शन के लिए जरूरत होती है मॉइस्ट एनवायरनमेंट की, पानी की। बहुत सारे जो एम्फीबियन हैं इनके अंदर, जैसा कि रेप्टाइल्स के अंदर जेनिटेलिया मौजूद हैं, इनके अंदर इस तरीके से इंटरनल फर्टिलाइजेशन के लिए जेनिटेलिया मौजूद नहीं होते। इसी वजह से इनके अंदर जो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस है वो एक्सटर्नल है। उसके अलावा इनके अगर हम गिल्स की बात करें तो इनकी जो लार्वल स्टेजेस हैं वहां पे गिल्स जरूर मौजूद होते हैं और इनके अंदर जो मेटामॉर्फोसिस का प्रोसेस होता है, जैसा कि हम अगर हम फ्रॉग की बात करें तो फ्रॉग के अंदर बाकायदा लार्वा होता है, उसके बाद ये जो लार्वा है इसके अंदर टेल भी मौजूद होती है, लेकिन जब ये अडल्ट हो जाता है तो वहां पे इसकी टेल मौजूद नहीं होती। जो अडल्ट है उसके अंदर जो रेस्पिरेशन है वो इसकी बॉडी सरफेस के जरिए भी हो सकती है, वो इसके अर्ली डेवलपमेंटल स्टेजेस के अंदर गिल्स के जरिए होती है और इसी तरीके से इसके अंदर लंग्स भी डेवलप हो जाते हैं और इसकी बकल कैविटी के जरिए भी रेस्पिरेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो सकता है। उसके अलावा अगर हम एम्फीबियन की स्कल की बात करें तो स्कल इज डाइकॉन्डाइलिक। इसका क्या मतलब है, इनके अंदर दो ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल मौजूद होते हैं। इसी तरीके से इनका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है इसके बारे में हमने बात की कि लंग्स के जरिए इनकी रेस्पिरेशन हो सकती है, इनकी बक्कोफेरेंजियल कैविटी के जरिए हो सकती है, इसी तरीके से स्किन के जरिए हो सकती है और अर्ली डेवलपमेंटल स्टेजेस के अंदर इनका जो लार्वा है उनके अंदर बाकायदा गिल्स मौजूद होते हैं, उसके जरिए रेस्पिरेशन का प्रोसेस हो सकता है। इनका जो हार्ट है वो थ्री चैम्बर्ड है, यानी इनके अंदर दो आरिकल हैं और एक वेंट्रिकल है। जो इनका वेंट्रिकल है उसके अंदर पार्टीशन मौजूद नहीं है। इसी तरीके से इनके जो किडनीज हैं वो मीजोनेफ्रिक किडनी है, यानी इनके जो किडनीज हैं उनके अंदर इतनी ज्यादा एडवांसमेंट नहीं है जितनी कि रेप्टाइल्स और बर्ड्स के अंदर है। इसी तरीके से इनका जो एलिमेंट्री कैनाल है इसके अंदर urinary and reproductive tracts open into a common chamber जिसको हम क्लोइका कहते हैं, यानी इनका जो एलिमेंट्री कैनाल है इसके यूरिनरी सिस्टम, इनका जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वो एक कॉमन ओपनिंग के अंदर खुलता है जिसको क्लोइका हम कहते हैं। और इनके जो एयर हैं उसके अंदर इंटरनल और मिडल एयर मौजूद है। इसी तरीके से इनके अंदर टम्पैनम इनके मिडल ईयर को कवर कर रही होती है। इनकी अगर हम आइज की बात करें तो द आईज हैव आईलिड और इनके ऊपर एक खास मेम्ब्रेन होती है जिसको नेक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन कहा जाता है। अगर हम इनके अंदर क्रेनियल नर्व्स की बात करें तो they have ten pairs of cranial nerve और लेटरल लाइन सिस्टम जो कि फिशेस के अंदर मौजूद था ये इनके अंदर भी मौजूद हो सकता है। और इनके अंदर जो फर्टिलाइजेशन है वो एक्सटर्नल है, इनके अंदर जेनिटेलिया मौजूद नहीं है, इसीलिए इनके अंदर जो फर्टिलाइजेशन है इंटरनल की बजाय एक्सटर्नल है।